नमस्कार, delicious food recipe channel में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ सात kitchen tips जो मैं घर पे daily use में काम में आने वाले tips हैं। tips नंबर वन, गुड़ की चाशनी बनाते समय अगर कढ़ाई में थोड़ा सा घी या तेल लगा देंगे तो चाशनी कढ़ाई में चिपकेगी नहीं। tips नंबर दो, यदि दूध की मलाई में एक चम्मच चीनी डालकर फेंटा जाए तो मक्खन ज़्यादा मात्रा में निकाला जा, निकलता है। tips नंबर थ्री, गुलाब जामुन को एकदम सॉफ्ट और अंदर से रसीला और जालीदार बनाने के लिए खोया में थोड़ा सा पनीर या छेना डालकर मिलाएं तो गुलाब जामुन एकदम रसीले और स्वादिष्ट बनेंगे। tips number four, rasgulla spongy बनाने के लिए रसगुल्ले को चाशनी में पकाते समय जब रसगुल्ले की चाशनी में फूलने लगे तो बीच-बीच में उसमें एक से दो बड़े चम्मच पानी डालें, और जिससे चाशनी गाढ़ी नहीं होगी और रसगुल्ला ज़्यादा स्पंजी बनेगा। tips नंबर फाइव, अगर दही नहीं जमा हो तो एक समतल थाली में पानी लें और उसमें दही वाले बर्तन में रखें। फिर देखिए एक घंटे में दही जम कर तैयार हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखें बर्तन हिलना नहीं चाहिए, उसे एक जगह पर ही रखा रहना चाहिए। tips नंबर सिक्स, आम के अचार को लंबे समय तक स्टोर रखने के लिए उसे बीच-बीच में धूप दिखाते रहें और अचार को किसी सूखी जगह पर रखें। जब आप आपका अचार खाने का मन हो तो सूखे साफ चम्मच से थोड़ा सा अचार निकाल कर अलग रख कर लें और बार-बार अचार में हाथ ना लगाएं, तभी अचार आपका लंबे समय तक चलेगा। आम के अचार बनाते समय उसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर उसमें अचार ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। और आप ये मैं ये tips घर में daily use के आने वाले tips हैं। और मैं अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.